Hello friends, welcome back in Mission High Nursing online classes. मेरा नाम है रवि और इस वक्त आप मुझे देख रहे हो Mission High Nursing के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे, जिसमें आज अपन Rajasthan CHO 2020 का पेपर जो है उसके बारे में अपन डिस्कस करेंगे। ये फर्स्ट पार्ट रहेगा जिसमें अपन स्टार्टिंग के 50 क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे और then second part में अपन रिमेनिंग 50 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। चलिए, तो आज का अपना फर्स्ट क्वेश्चन रहेगा, विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? World health day. तो अपना क्वेश्चन जो है वो नोट करके रखना है और उसके बाद में जब मैं बताऊं तो उसके साथ में मैच करना है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर रहेगा option D, seventh April. Next question, Bharat के वर्तमान राष्ट्रपति कौन है? ये 2020 का पूछा हुआ क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो अपने को तात्कालिक राष्ट्रपति है उसके बारे में अपने को बताना है, ठीक है। तो ऑप्शन जी, ऑप्शन जो है वो भी उसके हिसाब से मिलेंगे अपने को। तो राष्ट्रपति कौन? रामनाथ कोविंद, ठीक है। चलिए next question, question number three, MTP act भारतीय संसद द्वारा कब लागू किया गया था? MTP act, medical termination of pregnancy act, भारतीय संसद द्वारा कब लागू किया गया? तो correct answer will be option C is correct answer, 1972, medical termination of pregnancy act, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित बीमारियों में से कौन सी बीमारी का भारत से उन्मूलन किया जा चुका है? देखिए आपको एक चीज बता दूं मैं, उन्मूलन का मतलब रहता है इरेडिकेशन। इरेडिकेशन की यदि डेफिनेशन अपन कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग का जो अपना टॉपिक है उसके हिसाब से अपन डेफिनेशन देखें तो what is eradication? Eradication is tear out by root. किसी पर्टिकुलर डिजीज को जड़ से उखाड़ फेंकना, tear out by root, that is known as eradication. तो कौन सी बीमारी भारत से उन्मूलन किया जा चुका है? Correct answer will be option C, ठीक है।
अब CHO और स्टाफ नर्स बनना हुआ बिल्कुल आसान। जी हाँ, क्योंकि अब Mission High लेकर आया है स्टूडेंट्स की first choice mission CHO 2.0 second edition, जो सभी राज्यों द्वारा आयोजित CHO और स्टाफ नर्स की भर्ती परीक्षा के लिए भारत की पहली प्रमाणित गाइड है। ऑर्डर करें अमेज़न एंड फ्लिपकार्ट से।
Next question, question number five, Bharat में हरित क्रांति ग्रीन रिवॉल्यूशन का आह्वान किसने किया था?
सिंपल सा क्वेश्चन है, कई बार एग्जामिनेशंस में आया हुआ है। Option C M S Swaminathan ने, ग्रीन रिवॉल्यूशन, हरित क्रांति। क्वेश्चन सिक्स, भारत में स्वच्छ भारत अभियान का शुभारंभ कब किया गया था? पीएम मोदी ने किया था। किस विजन को देखते हुए? महात्मा गांधी के विजन को देखते हुए। कब किया गया था? 2 अक्टूबर 2014 में। ठीक है, second next question, seventh question, question number seven, निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया को ग्लोबल वार्मिंग का जिम्मेदार ठहराया जाता है? निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया को ग्लोबल वार्मिंग का जिम्मेदार ठहराया जाता है? चार ऑप्शन सही से पढ़ने हैं और उसके बाद में रिप्लाई करना है। Correct answer will be option A, green house effect. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना क्वेश्चन नंबर सेवन एट्थ, निम्नलिखित में से कौन सा रोग फिको ओरल रूट या फिर फिको ओरल माध्यम से नहीं फैलता है? देखिए क्वेश्चन में क्या दिया गया है, नहीं फैलता है, यानी तीन तो फैलते हैं, एक नहीं फैलता है। तो जो नहीं फैलता उसके बारे में पूछा अगले ने, तो correct answer will be measles. Measles faeco oral route से नहीं फैलता है, ये रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से फैलने वाली कम्युनिकेबल डिजीज है। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन, दस्त रोग में मृत्यु का मुख्य कारण कौन सा है? In diarrhoea the main cause of death, निर्जलीकरण, डिहाइड्रेशन, जिसमें पानी की कमी रहती है बॉडी में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दस, निम्नलिखित में से पाँच वर्ष से छोटे बच्चों की मृत्यु का मुख्य कारण क्या है? Below five year death of babies, main cause पूछा है इसमें। सिंपल सा क्वेश्चन है। तो पाँच साल के बच्चों में रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट कमज़ोर रहता है, वीक रहता है, इम्यूनिटी कम रहती है बच्चे की, इसलिए न्यूमोनिया का खतरा ज़्यादा रहता है, तो डेथ का कारण भी न्यूमोनिया रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना क्वेश्चन नंबर इलेवन, बच्चों में सामान्य कैपिलरी रिफिल समय या नॉर्मल कैपिलरी रिफिल टाइम कितना होता है? तो देखिए less than three second, option B is correct answer, तीन सेकंड से कम। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना क्वेश्चन नंबर बारह, आप सीएचओ, ठीक है, supposing you are a CHO, अपने हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर पर एक छः माह के बच्चे के विकास का आकलन कर रहे हैं। सामान्यतः निम्नलिखित में से आप क्या उम्मीद कर सकते हैं? छः माह तक का बच्चा, ये देखिए एज ग्रुप अपने को ध्यान में रखना है। पीडियाट्रिक का क्वेश्चन पूछा है, इसमें अपना ग्रोथ एंड डेवलपमेंट से संबंधित बात हो रही है।
तो करेक्ट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन सी, छः माह का बच्चा सहारे के साथ स्वयं बैठ सकता है। यदि सहारा उसको दे दिया जाए, पीछे पिलो लगा दिया जाए, साइड में पिलो लगा दिया, तो वो बैठ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तेरह, भारत में जन्म के समय नवजात का वजन सामान्यतः कितना होता है? जन्म के समय नवजात का वजन कितना होता है? तो देखिए सिंपल क्वेश्चन है, दो पॉइंट पाँच से तीन पॉइंट पाँच या फिर three point five K G. Next question, जब कंगारू मदर केयर के एम सी प्रदान की जाती है वह एक बार में कम से कम कितने समय तक दी जानी चाहिए? कितने टाइम तक अपन एक बार में दे सकते हैं? तो देखिए सिंपल क्वेश्चन है, मिनिमम अपने को वन आवर्स अपने को देनी चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, लेबर रूम का तापमान सेंटीग्रेड में कितना होना चाहिए? छब्बीस से अट्ठाईस डिग्री सेल्सियस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सा इम्यूनोग्लोबुलिन मानव के दूध ह्यूमन मिल्क में पाया जाता है? ह्यूमन मिल्क में पाया जाने वाला इम्यूनोग्लोबुलिन कौन सा रहता है? तो आईजीए, ऑल सिक्रेशंस, बॉडी का जितने भी सिक्रेशंस हैं उनमें आईजीए इम्यूनोग्लोबुलिन पाया जाता है। चलिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, बीसीजी वैक्सीन का इंजेक्शन किस प्रकार लगाया जाता है? बीसीजी वैक्सीन सबसे पहले तो पूरा नाम अपने को ध्यान में होना चाहिए, Bacillus Calmette Guerin, that is the full form of BCG vaccine. किस प्रकार लगाना चाहिए, रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन पूछा है अपने को। सिंपल क्वेश्चन है, हमेशा बीसीजी का वैक्सीन इंट्राडर्मल, ठीक है, डर्मिस के बीनीथ लगाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कोप्लिक स्पॉट किस बीमारी में देखने को मिलते हैं? सिंपल वन लाइनर क्वेश्चन है, कोप्लिक स्पॉट नाम ध्यान में आ जाना चाहिए सीधा ही। कौन सी बीमारी में मिलेगा? मीजल्स में। मीजल्स को हिंदी में क्या कहते हैं? खसरा कहते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, समेकित बाल विकास सेवाएं योजना, integrated child development services scheme के लाभार्थी कौन है? वन लाइनर सिंपल क्वेश्चन है। देखिए छः वर्ष से छोटे बच्चे भी हैं और गर्भवती महिलाएं, लैक्टेटिंग मदर्स भी हैं। सो अपना मेन आंसर क्या रहेगा? Option D is correct answer. चलिए क्वेश्चन ट्वेंटी, निम्नलिखित में से कैल्शियम का सबसे बढ़िया स्रोत क्या है? The richest source of calcium in which of followings.
तो correct answer will be, option अपना नोट करके रखना है, मिल्क। ठीक है, milk is a richest source of calcium. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, क्वेश्चन नंबर 21 क्या कह रहा है क्वेश्चन 21, निम्नलिखित में से कौन सा मैक्रोन्यूट्रिएंट नहीं है? यानी तीन मैक्रोन्यूट्रिएंट्स हैं और एक नहीं है, यानी कि अपने को सीधा सा यदि देखा जाए तो माइक्रोन्यूट्रिएंट पूछा है, तो विटामिन is a micronutrient, जबकि protein, fat, carbohydrate these are macronutrients, ये मैक्रोन्यूट्रिएंट्स हैं, जबकि विटामिन क्या है, माइक्रोन्यूट्रिएंट हैं। ठीक है, सिंपल सा क्वेश्चन है, विटामिन्स जो है वो मैक्रोन्यूट्रिएंट नहीं है। क्वेश्चन नंबर 22, निम्नलिखित में से कौन सा वाटर सोल्यूबल विटामिन है? कौन सा वाटर सोल्यूबल विटामिन है? दो प्रकार के विटामिन पाए जाते हैं, एक होता है फैट सोल्यूबल विटामिन और एक होता है वाटर सोल्यूबल विटामिन्स। तो अपने को वाटर सोल्यूबल विटामिन्स जो है उसके बारे में पूछा है। Vitamin C is a water soluble vitamin, जबकि विटामिन ए, डी, ई ये क्या है, ये तीनों के तीनों फैट सोल्यूबल विटामिन है, जबकि ये जो है विटामिन सी, विटामिन सी क्या है, वाटर सोल्यूबल विटामिन है। चलिए next question, question number 23, निम्नलिखित में से कौन से खाद्य पदार्थ से विटामिन ई की सबसे अधिक मात्रा मिलती है? कौन से खाद्य पदार्थ में विटामिन ई जो है वो सबसे अधिक मात्रा में, प्रचुर मात्रा में मिलता है? तो देखिए, ई का रिचेस्ट सोर्स सनफ्लावर ऑयल, सूर्यमुखी का तेल, ठीक है, ये रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 24, विटामिन सी की कमी से कौन सी बीमारी होती है? विटामिन सी की कमी से, एस्कॉर्बिक एसिड की डेफिशिएंसी से कौन सी डिजीज रहेगी? स्कर्वी रहेगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, वन लाइनर्स अपने को बहुत अच्छे तरीके से ध्यान में होना चाहिए, ठीक है। बच्चे को पूरक आहार कंप्लीमेंट्री फीडिंग कब शुरू कर देना चाहिए? पूरक आहार कंप्लीमेंट्री फीडिंग छः माह की उम्र के बाद या छः माह से अपने को स्टार्ट कर देना चाहिए, ठीक है। देखिए एक छोटी सी आपको मैं इन्फॉर्मेशन दे दूँ, Mission High Nursing की आ, अपने को यदि थ्योरी या एमसीक्यूज़ की अपने को गाइड चाहिए तो अपन अमेज़न या फिर फ्लिपकार्ट से जा करके ऑर्डर कर सकते हैं। आपको सारा स्टडी मटेरियल एक ही गाइड में मिल जाएगा। यदि बच्चे सीएचओ की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको ये गाइड एक सिंगल गाइड में कंप्लीट सिलेबस मिलेगा, ठीक है, वो भी एकदम सिंपल हिंदी भाषा में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, क्वेश्चन नंबर 26, निम्नलिखित में से कौन सा पोषक तत्व टिश्यू रिपेयर के लिए आवश्यक है? हीलिंग या फिर रिपेयरमेंट ऑफ टिश्यूज के लिए कौन सा पोषक तत्व अपने को चाहिए?
ऑलवेज ध्यान में रखना है, protein is a tissue repairing element. Next question, निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण डेंगू बीमारी का नहीं है? डेंगू डिजीज का कौन सा लक्षण नहीं है? तो देखिए, हल्का बुखार कभी नहीं होता डेंगू में, ठीक है, तेज़ बुखार रहता है, तेज़ बुखार रहेगा, आंखों में दर्द रहेगा, जोड़ों में दर्द रहेगा, हल्का बुखार कभी नहीं होता। तो यही पूछा अगले ने, नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वीवीएम का फुल फॉर्म क्या है? सिंपल क्वेश्चन है, वन लाइनर है, ध्यान में रखना है। Vaccine vial monitor, B option is correct. Next 29, 9 माह पर विटामिन ए की डोज कितनी होती है? 9 माह पर, 9 मंथ पर बेबी को मीजल्स के साथ में विटामिन ए की प्रोफाइलेक्सिस डोज दी जाती है। कितनी रहेगी 9 मंथ पर? ऑप्शन बी, 1 लाख इंटरनेशनल यूनिट पर एक अमल, एक अमल में 1 लाख इंटरनेशनल यूनिट स्टैंडर्ड मात्रक रहता है, इतनी डोज बच्चे को देनी रहती है। चलिए क्वेश्चन नंबर 30, किसी वस्तु या सतह को कोरोना वायरस से संक्रमण मुक्त करने के लिए किस रसायन पदार्थ को काम में लिया जाता है? सिंपल क्वेश्चन है, डायरेक्ट हिट होना चाहिए, कोई डाउट नहीं होना चाहिए, सोडियम हाइपोक्लोराइड। चलिए next question, question number 31, multi drug resistance tuberculosis MDT TB के इलाज की अवधि कितनी रहती है? सिंपल क्वेश्चन है, मिनिमम 18 से 24 month. Option C is correct answer. ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए तो देखिए, अगर जो बच्चे CHO की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उन बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ कि अपने को देखिए, सबसे पहले किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन करने के लिए अपने को थ्योरी जो है वो अपना कंप्लीट होनी चाहिए। सरलतम भाषा में मिशन CHO और मिशन CHO 2.0 ये दोनों बुक्स जो हैं CHO की प्रिपरेशन के हिसाब से परफेक्ट बुक है। इनमें आपको सारा का सारा स्टडी मटेरियल एकदम सरलतम भाषा में मिलेगा। प्रीवियस ईयर के एमसीक्यूज भी मिलेंगे आपको, की पॉइंट्स भी मिलेंगे और साथ ही साथ आपका कंसेप्ट जो है वो एकदम क्रिस्टल क्लियर होगा। ठीक है, पूरे भारतवर्ष में हर एक जगह प्रत्येक स्टेट में ये बुक आपको अमेज़न या फिर फ्लिपकार्ट पर इजीली अवेलेबल हो जाएगी। अधिक संपर्क करने के लिए यहाँ पर हमारे जो नीचे हेल्पलाइन नंबर है इन पे भी आप क्या कर सकते हो, कांटेक्ट कर सकते हो। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना क्वेश्चन नंबर 44। देखिए सिंपल क्वेश्चन है, वर्तमान में यानी 2020 की बात हो रही है, उस उस समय की बात हो रही है, वर्तमान में भारत की कुल प्रजनन दर टोटल फर्टिलिटी रेट कितनी है? क्योंकि अपन प्रीवियस ईयर के एमसीक्यूज कर रहे हैं, प्रीवियस जो एग्जामिनेशंस में आए हुए पेपर है उनको सॉल्व कर रहे हैं, तो उस हिसाब से अपने को जो है वो जवाब ध्यान में रखना है। ठीक है, चलिए जहां पर वर्तमान बात हो रही है तो ये चूंकि ये 2020 का पेपर था तो उस हिसाब से तात्कालिक टोटल फर्टिलिटी रेट की बात हो रही है, है ना। तो इसका करेक्ट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन बी 2.2। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, टाइफाइड बीमारी का पता लगाने के लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है? क्वेश्चन नंबर 45। तो the Widal test is conducted for typhoid disease. Next question, विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ है? सिंपल सा वन लाइनर क्वेश्चन है, जिनेवा में। ठीक है, तो करेक्ट आंसर क्या रहेगा? जिनेवा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, जल के शुद्धिकरण के लिए, वाटर प्यूरिफिकेशन के लिए कौन सा रासायनिक पदार्थ इस्तेमाल किया जाता है? बहुत बार अपने घरों में भी किया होगा या आस पड़ोस में करते हुए देखा होगा। तो ब्लीचिंग पाउडर जो है वो जल को शुद्ध करने के लिए काम में लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र औसतन कितनी आबादी के लिए स्थापित किया जाता है? तो मिनिमम देखिए, यदि अपने को प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पीएचसी अपने को स्थापित करना है तो मिनिमम पॉपुलेशन वहाँ की तीस हज़ार रहनी चाहिए। ठीक है, स्टैंडर्ड एक तरह से मापदंड है, इसको ध्यान में रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 49, वर्तमान में राजस्थान की मातृ मृत्यु दर, मैटरनल मोर्टेलिटी रेट कितनी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, देखिए मैं आपको वापस बता दूं, ये रिपीट होने वाले क्वेश्चन है। ये आंकड़े रट लेना, अपने नोटबुक में साइड में लिख लेना। ऑप्शन बी 165 पर लाख, एक लाख पर एक सौ पैंसठ मातृ मृत्यु दर। ठीक है, चलिए ये आपको जो डाटा दे रहे हैं अपन, ये हमारे जो प्रॉपर तरीके से आइडेंटिफाई करने के बाद में, स्टडी रिसर्च करने के बाद में ये जो डाटाज हैं ये हमने प्रिपेयर किए हैं और अपने को सारे के सारे डाटा आपको इस प्रकार के सेंसस जो हैं वो हमारे मिशन सीएचओ बुक में आपको इजीली अवेलेबल हो जाएंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 50, देश में पिछली जनगणना कब की गई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, सेंसस से संबंधित है। 2011 में लास्ट जनगणना की गई थी। ठीक है, तो ये थे हमारे 50 वीडियो का जो फर्स्ट पार्ट अपना Rajasthan CHO 2020 का पेपर, जिसमें अपन ने स्टार्टिंग के 50 क्वेश्चन जो है उसके बारे में डिस्कशन किया। इस, इसी पेपर का सेकंड पार्ट रिमेनिंग पोर्शन, जिसमें अपन क्वेश्चन नंबर 51 से 100 तक अपन डिस्कस करेंगे, वो अपना अपने को नेक्स्ट वीडियो में प्रोवाइड हो जाएगा। तब तक के लिए बने रहिए Mission High Nursing के ऑनलाइन क्लासेस के साथ।
नर्सिंग ऑफिसर और सीएसओ के Old Paper की पीडीएफ लेना चाहते हो तो प्ले स्टोर से mission high nursing notes app download कीजिए।